Welcome to my channel. आज इस लेक्चर में हम टू डायमेंशनल geometry में equation of straight line in case of polar form में हम देखने वाले हैं कि स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन पोलर फॉर्म में किस तरीके से फाइंड कर सकते हैं। तो दो कंडीशन होती है। Polar equation of straight line when length of perpendicular from pole is given. Pole से उस लाइन की परपेंडिकुलर डिस्टेंस अगर हमें दे रखी है तो इक्वेशन की जो स्ट्रेट लाइन है उसकी हम इक्वेशन कैसे फाइंड करेंगे। तो कंसिडर करते हैं ओ एक्स हमारी इनिशियल लाइन है और एल एम है वो हमारी क्या है, स्ट्रेट लाइन है, और उसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस ओ एन जो हमारी परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो हमें दे रखी है पी और वो अल्फा एंगल बना रही है। तो हम एक पॉइंट अपनी तरफ से पी कंसिडर कर लिया जिसके कोऑर्डिनेट क्या है आर और थीटा, दैट मीन्स उसकी रेडियल वेक्टर आर है और एंगल कितना मारा है पूरा थीटा। तो ये बच गया, ये कितना एंगल आएगा, ये अपना थीटा माइनस में अल्फा आ जाता है। तो हमें क्या चाहिए, हमें पोलर इक्वेशन चाहिए स्ट्रेट लाइन की। तो इसमें हम क्या करते हैं, ये हमारा एक राइट एंगल ट्राइंगल है। राइट एंगल ट्राइंगल में अगर देखा जाए तो ये ओ एन निकालते हैं, ये हमारा राइट एंगल ट्राइंगल में ओ एन हम निकालते हैं और हमें दिया क्या गया, ये दे रखा है। हाइपोटेन्यूज हमें पता है परपेंडिकुलर हमें फाइंड करना है, तो एन किसके इक्वल है, ओ एन कोस बेस हमें निकालना है और परपेंडिकुलर हाइपोटेन्यूज हमें दे रखा है, तो O N is equal to O P cos P O N के इक्वल आएगा इस ट्राइंगल में, राइट। और पी ओ एन किसके इक्वल है, थीटा माइनस अल्फा। ओ पी की वैल्यू हमारे पास में आर है और ओ एन की वैल्यू पी हो गई। ये हमारी ये हमारी इक्वेशन आ जाती है जब perpendicular distance from pole to the straight line हमें गिवन है तो स्ट्रेट लाइन की पोलर फॉर्म में इक्वेशन हमारी आती है P is equal to R cos theta minus में अल्फा आती है। अब सेकंड देखते हैं, सेकंड टाइप की इक्वेशन। तो equation of straight line passing through two point, अगर दो पॉइंट से कोई लाइन पास कर रही है तो उसकी इक्वेशन कैसे फाइंड करेंगे। तो कंसिडर करते हैं ये वो एक्स हमारी इनिशियल लाइन है, वो हमारा पोल है। वो दो पॉइंट मान लिए पी जिसके कोऑर्डिनेट आर वन थीटा वन और Q R two theta two, इन दोनों से हमारी एल एम लाइन है वो पास कर रही है। तो इस लाइन पे हमने एक आर्बिट्रेरी पॉइंट माना है आर जिसके कोऑर्डिनेट आर और थीटा है। हमें इसकी इक्वेशन फाइंड करनी है। तो यहाँ पर देखा जाए तो ये जो ट्रायंगल है पी ओ एल, उसका एरिया किसके इक्वल है, पी ओ आर प्लस में आर ओ क्यू के इक्वल है। तो area triangle P O Q, ये पूरे एरिया ट्रायंगल का किसके इक्वल है, area P O R plus में एरिया आर ओ क्यू। अब एरिया निकालने का हमारे पास फॉर्मूला होता है वन बाय टू ऑफ है, कोई भी दो हमें रेडियस वेक्टर दे रखे हों, जैसे कि हमारे पास में ए बी दो रेडियस वेक्टर दे रखे हैं, ट्रायंगल की दो साइड दे रखी हैं ए और बी, और उनके बीच में एंगल थीटा है, तो हमारे पास में क्या आता है, साइन ऑफ है थीटा आता है। जैसे कि ये कंसिडर कर लेते हैं कि ये हमारे पास में ट्रायंगल है, ए साइड है और ये बी है, उनके बीच में एंगल थीटा है, तो इसका एरिया हम निकालेंगे तो वो फॉर्मूला आता है one by two of A B sine theta के इक्वल होता है, राइट। तो यहाँ पर सेम हमने वही फॉर्मूला लगाया था, angle triangle P O Q, P O Q, इसका एरिया क्या आएगा, रेडियस वेक्टर इंटू में ये radius one by two of radius vector R one into में आर टू, और इनके बीच में एंगल क्या आएगा, थीटा टू माइनस में थीटा वन। ये पूरा एंगल थीटा टू था, ये इतना थीटा वन है तो ये इतना निकलेगा तो वो थीटा टू माइनस में थीटा वन आएगा, one by two of R sine theta two minus theta one. और ट्रायंगल पी ओ आर देखा जाए, पी ओ आर में ये radius one by two of radius vector this into में radius vector this that is R one into में आर साइन ऑफ़ ये पूरा एंगल थीटा है और ये इतना थीटा वन है तो ये कितना आएगा? थीटा टू थीटा माइनस में theta one sine theta minus theta one. Similarly triangle area R O Q हमारे पास आ जाता है one by two R R two sine theta two minus में थीटा वन। अब देखा जाए तो one by two throughout the equation हमने कैंसिल कर दिया, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और इस पूरी इक्वेशन को हम क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं किससे, R R one R two से, R R one R two से इस पूरी को इक्वेशन को डिवाइड किया तो हमारे पास क्या आएगा, साइन थीटा टू माइनस में theta one divided by R is equal to sine theta minus में theta one divided by R two plus sine theta two minus में थीटा डिवाइडेड बाय में आर वन. ये हमारी इक्वेशन आती है। ये इक्वेशन आ जाए स्ट्रेट लाइन की, जब वो किसी भी दो गिवन पॉइंट जिनके coordinate R one theta one और आर टू थीटा टू हैं उनसे पास कर रहा है तो उस स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन ये होगी। Thank you.